Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत सा स्लीव का डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ फ्रेंड्स, और इसके लिए आपको चार तह कर लेना है कपड़ों को। ये देखिए मैं आ, वो जो किनारा होता है ना उसे स्ट्रेट लाइन दे रही हूँ। एक लाइन खींचकर आप कपड़ों को स्ट्रेट लाइन दे दें। उसके बाद आर्म होल के पास फिट करने के लिए मैं साढ़े नौ इंच पे मार्क कर रही हूँ और टोटल लेंथ जो है ना इसका स्लीव का वो मेरा होगा साढ़े दस इंच का। एक्चुअली दस इंच का है बट हाफ इंच जो है मैंने सिलाई के लिए रखा है, ठीक है। ये लेंथ और इंक्रीज़ होंगे फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ पे कफ के पास मैं एक डिज़ाइन देकर स्लीव को लंबा करूँगी और बहुत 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 इतना प्यारा डिज़ाइन है ना कि आपको भी ये डिज़ाइन बहुत पसंद आएगा। तो चलिए ये कपड़ा जो है मैं इसे कफ के तरफ भी स्ट्रेट लाइन दे रही हूँ और इस तरह से मेरा चार तह में कपड़ा आप देख सकते हैं स्लीव के लिए मैंने रेडी कर लिया है। अब क्या करूँगी, साढ़े तीन इंच पे आपको मार्क कर लेना है ऊपर की तरफ से। स्लीव में जो आपका अपर पोर्शन होता है वहाँ पे आपको साढ़े तीन इंच पे मार्क करके और पूरा स्ट्रेट लाइन दे देना है। साढ़े तीन इंच से लेकर वो जो कोने वाला पोर्शन होता है वहाँ तक आपको स्ट्रेट लाइन दे देना है। फिर यहाँ पे मैं कफ की मार्किंग कर रही हूँ। कफ मुझे चाहिए आ, क्योंकि मैं दस इंच पे ले रही हूँ तो मुझे बारह इंच का चाहिए, तो मैं आ, एक इंच डेढ़ इंच सिलाई का आप रख लो। मैंने यहाँ पे साढ़े सात इंच पे मार्क किया है। उसके बाद मैं कफ की मार्किंग से लेकर वो जो साढ़े तीन इंच पे मैंने मार्क किया था वहाँ तक स्ट्रेट लाइन देकर अटैच कर लूँगी। फिर यहाँ पे मैंने डेढ़ इंच पे मार्क किया है और अब इसकी मैं कटिंग कर लूँगी। ये कटिंग जो होती है ना फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। यहाँ पे कर्व बन जाती है, देख सकते हैं आप। मैंने डेढ़ इंच पे रख के इसकी कटिंग कर दी है, बाकी के हिस्से को गोलाई में कट कर लिया और ये मैंने कुटका लगा दिया है। इससे क्या होता है ना, ये कुटका आपको लगाना स्लीव पे बहुत ज़रूरी होता है, तो इससे आपकी स्लीव जो है वो इधर उधर नहीं होती है, कहीं पे कम कहीं पे ज़्यादा नहीं होती है। तो ये मेरा कट गया दस इंच का कपड़ा और हाफ इंच जो है वो मैंने एक्स्ट्रा लिया है। अब ये जो मेरा स्ट्रेट कपड़ा है आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये पूरा का पूरा स्ट्रेट कपड़ा है। ये पाँच इंच का है, साढ़े पाँच इंच का मैंने लिया है, पाँच इंच रहेगा और हाफ इंच सिलाई में चला जाएगा। तो चलिए मैं इसको डिज़ाइनिंग में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो मैं आपको यहाँ पे stitching में सिखाती हूँ। तो आपको करना क्या है, स्लीव के ऊपर वो जो प्लेन वाला फैब्रिक मैंने कट करके रखा था फाइव एंड हाफ इंच का, उसको मैं प्लीटिंग्स देकर स्लीव के ऊपर अरेंज करूँगी कफ के पोर्शन में, ठीक है। आपको ध्यान रखना है ये वाली जो प्लीटिंग्स है ना आपको कफ पोर्शन में देना है।
तो वहाँ पे बहुत बारीक बारीक सी मैंने प्लीटिंग्स दी हैं, आप देख सकते हो। और ये प्लीटिंग्स जब आप खुलेंगे ना तो बहुत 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 प्यारे दिखेंगे। और ये स्लीव मेरा बनकर बहुत खूबसूरत रेडी हुआ था, तो प्लीज़ आप भी ट्राई करो। ये बहुत सिंपल है, बहुत इजी है और बहुत अट्रैक्टिव लुक देगा आपके ड्रेस को। कोई सा भी ड्रेस हो, ये वाला जो स्लीव है ना आप फ्रॉक पे भी यूज़ कर सकते हो और अगर आप कुर्ती वगैरह बना रहे हो तो उस पर भी बहुत डिसेंट, बहुत सोबर लुक देता है और बहुत ट्रेंडी फैशन आपको ये प्रोवाइड करेगा, बहुत प्यारा दिखता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई करो फ्रेंड्स। और अगर आपको मेरी ये वाली स्लीव की डिज़ाइन पसंद आए ना तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स और don't forget to subscribe my channel और बेल आइकन पे ऑल का ऑप्शन भी प्रेस कर देना फ्रेंड्स। तो ये देख सकते हैं मैंने ऑलमोस्ट जो है वो रेडी कर लिया है प्लीटिंग्स को। जब प्लीटिंग्स आप दे दो उसके बाद आपको इसको बिठाने के लिए ऊपर से एक सिलाई ज़रूर चला देना। ये stitching बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है, ये प्लीटिंग्स को अच्छे शेप दे देती है और बहुत ये वाली stitching बहुत ज़रूरी होती है आफ्टर, क्योंकि आप डबल तो सिलाई लगाते ही हो तो डबल ना चलाकर इसको ऊपर की तरफ से आपको एक स्टिच लगा लेनी है। तो मैंने ऊपर से भी एक स्टिच लगा ली है फ्रेंड्स। अब मैं आपको इसका ओवरऑल लुक दिखाती हूँ ये कैसा दिखता है। इसके बाद भी अभी एक stitching अभी बाकी है, बट आप देख सकते हो कितना प्यारा दिख रहा है नो। और ये बैठ भी गया है। अगर आपकी ये मेरा मैंने सिलाई नहीं चलाई है यहाँ पे, अगर आपकी यहाँ पे खुली हो जैसे आपने कटिंग लगाई हो तो वहाँ पे भी एक सिलाई ज़रूर चला देना, क्योंकि यहाँ पे मेरा बंद वाला पोर्शन था फैब्रिक का तो मैंने सिलाई नहीं चलाई। अब देख सकते हैं एक इंच पे रख के आपको यहाँ पे stitching कर लेनी है और इसके बाद आपको ये वाली स्लीव जो है वो अपने टॉप पे जो भी आपने रेडी किया है, फ्रॉक है या फिर कुर्ती है, उस पे आपको अटैच कर देना है। मैंने इसके लिए कुर्ती कटिंग की है फ्रेंड्स, उस कुर्ती का भी रिव्यू मैं अपने चैनल पे डाल दूंगी, वो आप ज़रूर देखना फ्रेंड्स। और इसको इस तरीके की स्लीव्स को आप किसी भी कुर्ती पे, टॉप पे आप अरेंज कर लो। मैंने तो कुर्ती पे ही अरेंज किया था, आप चाहो तो फ्रॉक पे, गाउन पे, हर एक पे ये वाली स्लीव बहुत प्यारी दिखती है फ्रेंड्स। तो अगर आपको पसंद आया हो तो don't forget to like, share and subscribe to my channel. जो लोग नए हो मेरे चैनल पे और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनको ढेर सारा thank you friends, दिल से thank you. तो देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरा स्लीव रेडी हो गया है। अब मैं इसको अटैच कर लूँगी आर्म होल पे। तो ये मेरी कटिंग और stitching कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe, stay healthy, bye bye.